Hello guys, Stock Market News for earn में आप सभी का स्वागत है। आज है थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर, बात करेंगे YES Bank के बारे में, साथ ही दोस्तों डिस्कस करेंगे Angel broking और Chemcon के बारे में। दोस्तों YES Bank में आज की तारीख में वैसी ही तेजी देखने के लिए मिली है जैसे कि कल की तारीख में मैंने आपसे डिस्कस की थी। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप सीधे तौर पर देख सकते हैं डिलीवरी लगातार बढ़ रही है। दोस्तों टेक्निकल चार्ट पर आप देख सकते हैं कि दोस्तों जो सपोर्ट ट्रेंड लाइन है उसके साथ ये काम कर रहा है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर सीधे तौर पर खरीदारी चल रही है और धीरे धीरे आपको तेजी देखने के लिए मिलेगी। साथ ही दोस्तों मैंने आपको बताया था कि तकरीबन 18.20 के ऊपर दोस्तों जैसे ये स्टे करेगा यहाँ से दोस्तों ये दौड़ लगाता हुआ आपको दिखाई पड़ेगा और जो रेजिस्टेंस आपको यहाँ 20 का देखने के लिए मिल रहा है दोस्तों ये आपको निकलता हुआ दिखाई पड़ेगा। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो हमारा 24 का टारगेट है वो भी देखने के लिए आपको मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप सीधे तौर पर देख सकते हैं कि ट्रेंड लाइन पर सपोर्ट लेते हुए दोस्तों यहाँ पर एक बाइंग चल रही है जो कि डिलीवरी में आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो दोस्तों साथ ही अब बात करते हैं Angel broking और Chemcon के बारे में। तो दोस्तों Chemcon में चूंकि आज की तारीख में दोस्तों 14% से ज़्यादा की तेजी बनी है, लेकिन दोस्तों जो चीज़ आपको यहाँ नोटिस करनी चाहिए वो है इसकी डिलीवरी क्वांटिटी। तो दोस्तों यहाँ पर महज 15% के लगभग क्वांटिटी डिलीवर हुई है, लेकिन टेक्निकल चार्ट पर अगर आप देखेंगे तो दोस्तों आपको काफ़ी मजबूत कैंडल यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि यहाँ जो वॉल्यूम है वो सिर्फ एक ट्रेडेड वॉल्यूम है और यहाँ पर क्वांटिटी बहुत कम डिलीवर हुई है। यानी कि दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ऊपर एक गैप है जो कि फाइव आपको 584 तक देखने के लिए मिलेगा। यानी कि दोस्तों ये स्टॉक अगर अभी भी भागता है और आज की तारीख में दोस्तों यहाँ पर जो तेजी देखने के लिए मिली है वो बहुत गजब की तेजी है। तो दोस्तों यहाँ पर ये अभी भी अगर ऊपर भागता है तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा आप मान के चलिए 584 के लगभग दोस्तों ये यहाँ पर आपको जाता हुआ दिखाई पड़ेगा, जो कि अपनी गैप फिलिंग के लिए ऊपर जाएगा, जो कि आपको यहाँ पर तकरीबन 566 से लेके दोस्तों 584 पर देखने के लिए मिल रहा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर इसने नीचे भी एक गैप बनाया है जो कि आपको 442 के लगभग देखने के लिए मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ज़्यादा एक्साइटेड नहीं होना है दोस्तों, उसका कारण है यहाँ पर डिलीवरी क्वांटिटी ज़्यादा नहीं है। तो हो सकता है दोस्तों यहाँ पर आपको गिरावट देखने के लिए मिले धीरे धीरे और तकरीबन ये 442 का गैप पहले फिल करने आए। अगर दोस्तों ऐसा नहीं हुआ और ये कल की तारीख में ऊपर ही चला गया तो दोस्तों ये यहाँ से अगर नीचे आता तो डेफिनेटली बहुत सारे यहाँ पर छोटे रिटेल निवेशक फंस जाएंगे और डेफिनेटली दोस्तों ये नीचे आता हुआ आपको दिखाई पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पर दोनों ही डायरेक्शंस आपके सामने हैं। अगर ये 442 का अगर गैप फिल करता है तो दोस्तों डेफिनेटली फिर ये ऊपर जाएगा और अपने गैप को फिल करेगा, तो दोस्तों आप डेफिनेटली 442 पर बाइंग कर सकते हैं तकरीबन 584 के टारगेट के लिए। लेकिन दोस्तों अगर ये पहले 584 की तरफ जाता है तो दोस्तों आप समझ लीजिए कि गैप फिल करके दोस्तों नीचे ही आएगा, इसलिए दोस्तों यहाँ पर अपने हाथ मत जलाइएगा। वहीं दोस्तों अगर हम बात करेंगे Angel broking की, तो दोस्तों Angel broking में मैंने आपको पहले भी बताया था कि यहाँ पर दोस्तों एक गैप है जो कि 267 से लेके दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा 252 पर। अब दोस्तों यहाँ पर हुआ क्या कि आप देख सकते हैं कि नीचे ज़रूर आया, लेकिन दोस्तों उसके बाद ये आपको ऊपर ही जाता हुआ दिखाई पड़ा। लेकिन दोस्तों उसके बाद यहाँ पर एक बड़ी तेजी बनी और उसके बाद इस कैंडल के बाद दोस्तों एक गिरावट लगातार आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आप खुद ही समझ लीजिए किस डायरेक्शन में जा रहा है और दोस्तों इस गैप को फिल करेगा। तो दोस्तों यहाँ पर सारी चीज़ों को समझना चाहिए, क्योंकि इनका क्वार्टर जो नतीजा आए थे दोस्तों उसके अंदर एक काफ़ी अच्छा मुनाफा था, लेकिन दोस्तों ऐसा मुनाफा बार बार ये दिखा पाएगा नहीं दिखा पाएगा, इस चीज़ को आपको सोचना चाहिए। तो दोस्तों फंडामेंटल्स और टेक्निकल्स को यहाँ समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि यहाँ पर जो मुनाफा इन्होंने दिखाया था वो अपने आप में काफ़ी अच्छा था और मुझे नहीं लगता कि आने वाले समय में दोबारा वो उस तरीके का मुनाफा दिखा पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर ये डेफिनेटली नीचे आएगा और यहाँ पर भी अपने गैप को फिल करेगा, तब आप इसको यहाँ पर बाय कर सकते हैं 250 के लगभग। उससे पहले दोस्तों यहाँ पर अपने हाथ इसमें भी ना जलाएं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने तीनों स्टॉक के बारे में बात कर ली है। तो चलिए इसी के साथ मैं अपनी वीडियो को यहीं पे खत्म करता हूँ। आपसे लूंगा मैं अपनी अगली वीडियो में। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, उसका बेल आइकन दोस्तों से प्रेस कर दीजिए, आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा लाइक कर दीजिए और फ्रेंड का घुसाना मत भूलिएगा। चलिए थैंक यू.